So welcome back दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे चनल ब्लाग एंट्रिक में मैसेश वंकर मिसाइगा है फिर आज इनू तो जैसा कि मैंने पहले ही कहा था कि मैं जो है आप सभी को बताऊंगा अगरे वीडियो में कैसे जो है आपको अपनी ID को Facebook से अटेच करना है क्योंकि आपको आएगो जो Star Maker का नया रूल है 9 December से पहले सभी ID को आप Facebook से connect कर लेजे नहीं तो फिर आप बाद में लॉग इन नहीं कर पाओगी क्योंकि OTP की जो सेवा होती है वो जोहर फिलाल के लिए बंद कर दी जाएगी तो तो ना पासवर्ट चैन्ज कर पाएंगे ना ही आप अपनी ID को login कर पाएंगे तो इसलिए मैं आप सभी के लिए लेकर के वीडियो आ गया हूं कि कैसे जो आप अपने नंबर वाली ID को Facebook से attach करें तो वीडियो को लाश्ट देखेगा कहीं पर भी स्कीप मत कीजिए औरना छोटी से छोटी जानकारी आपसे मिस हो जाएगी तो वीडियो कोई दिक्कत नहीं है जिस भी आपको ID को जिस भी ID से आपको attach करना है वहाँ पर अपनी ID को आप login कर लिजेगा ठीक है यहाँ पर देख लिजिए मैंने already login कर रहा है यह मेरा बड़ा वाला Facebook है छोटे वाले Facebook में भी आप login कर लिजिए ठीक है उसके बसीदे आपको यहाँ प contact friends, invite friends and connect with more friends तो चौथा वाला option आपको click करना है उसके पाद आपके समने दो option आजाएंगे इसमें से आप चाहो तो अपनी ID को Twitter से भी connect कर सकते हो Facebook से भी connect कर सकते हो तो यहाँ पर मैं Facebook पर connect करता हूँ और बड़े वाले Facebook की यही खासियत होती है कि automatic वो आपकी ID को यहाँ पर आप पर देख लिए मेरी ID तो है Facebook से अटेच हो चुकि अगर आपके पास छोटा वाला Facebook है तो आप में जो email और password डालने का option आएगा तो उसके बाद आप login कर लेना यहाँ पर आपकी ID अटेच हो जाएगी अब यह ID क्या हो गई कि मैं Facebook से भी login कर सकता हूं number से भी login कर सकता तो अभी जो number हटाने वाला था वो था सुराकू एप सुराकू एप अभी वहर करने कर रहा है तो इस पर आगे वीडियो आएगी कि आप अपने जो है तो ऐसी आगे बहुत सारी ट्रिक मैं आप सभी के लिए लेकर के आना हूँ उसके लिए आप यार चैनल को सब्सक्राइब कर रो बेल आइकान को प्रेस कर दो और आल पे सेलेक कर दो चलिए मिलते एक लिए वीडियो में तब तक के लिए खुस रही है जहां भी रही है हमें याद किजिए चलिए तब तक के लिए जहन उन्ले मातरम